दोस्तों, आज की कहानी है दूसरों की बहुएं और अपनी बेटियां तो सबको अच्छी लगती हैं। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज़ नया वीडियो। सुनैना जी वर्षों बाद मायके आई थी। विदेश से भारत आना कहाँ इतनी जल्दी संभव हो पाता था उनके लिए, पर इस बार वह लंबी छुट्टी लेकर काफ़ी सारे दिनों के लिए दिल्ली आ गई थी। वैसे तो वह अकेली आई थी, पर उनका बाकी परिवार दिवाली से कुछ दिन पहले दिल्ली आने वाला था। इस बार एक आज दिवाली मनाने का पूरा प्रोग्राम तय था। सुनैना जी बहुत खुश थी। छह महीने पहले अपने भतीजे शुभम की शादी पर भी वह नहीं आ पाई थी, तो अब भतीजा बहू की पहली दिवाली की खुशियां भी साथ थी। सुनैना जी के माता पिता तो रहे नहीं थे और भाई दिलीप और भाभी आरती उन्हें पूरा मान सम्मान देते। वो अपने भाई दिलीप से पूरे छह वर्ष बड़ी थी। उनका एक और छोटा भाई था विनी और वह चंडीगढ़ में अपने परिवार के साथ रहता था। वह भी बड़े भाई और बहन के साथ दिवाली मनाने आने वाला था। दिलीप जी के दो बच्चे थे, बड़ी बेटी शिल्पा जिसकी पाँच वर्ष पहले शादी हो गई थी और बेटा शुभम जिसका ब्याह छह महीने पहले हुआ था। भतीजा बहू तनु बहुत ही प्यारी लड़की थी। दिवाली के दिन जैसे जैसे करीब आ रहे थे घर का काम थोड़ा बढ़ गया था। साफ सफाई तो काफी दिनों से शुरू हो ही गई थी। तनु अपनी सास के कहे अनुसार काम करती जा रही थी। अभी उसे काम करने का पूरा तरबूजा भी कहा था नहीं, नवेली दुल्हन को कहा पूरी समझ होती और पर फिर भी वह बेचारी आरती जी का कहना मानती जाती। सुनैना जी ने एक दो बार भाभी को टोका भी, रहने दो आरती, बच्ची अभी इतना सारा काम कैसे कर पाएगी। जीजी अभी नहीं सीखेगी तो कब सीखेगी और अब जब शादी हो गई तो कहेगी बच्ची मेरी सहेली रीता की बहू ने शादी होती सारा काम संभाल लिया था। रीता तो अब आज़ाद होकर घूमती फिरती है। भाभी के जवाब से सुनैना चुप हो गई थी। सुनैना देखा आजकल तनु थकी थकी रहती थी। शुभम के आने पर भी इधर उधर काम ही करती नजर आती। रात को अपने साथ वह कहीं घूमने चलने को कहा तो वह जाने में आना कानी करती। एक दो दिन ऐसे बीते। आरती सुनैना और तनु के साथ जाकर घर पर बनने वाले पकवानों की सामग्री ले आई थी। घर पर ही बनेंगे सारे पकवान और मिठाइयाँ? सुनैना ने पूछा। हाँ जी, और क्या, बरसों से यही तो चलती आ रही। फिर रीता भी कल फोन पर बता रही थी कि उसकी बहू ने तो मिठाइयाँ बनाना भी शुरू कर दी हैं। सच में बहुत सुनगट है उसकी बहू।
आरती फिर से रीता के बहू के कसीदे पढ़ने लगी थी। और शिल्पा उसे देखो, पिछले पाँच साल से अपने ससुराल में सब कुछ अच्छे से संभाल रखा है। मजाल है शिकायत हो वहाँ किसी को मेरी बेटी से। कहते हुए आरती जी की नज़र तनु पर ही थी और वह बेचारी सिर नीचे कर चुपचाप सुन रही थी। खैर घर पहुँचे तो सब काफी थक गए थे। तनु बेचारी रसोई में जाकर सबके लिए चाय बना ली। चाय पी सुनैना जी ने सोचा कि अब सभी को थोड़ा सुस्ता लेना चाहिए। तनु जल्दी से कपड़े बदल कर सारा सामान अपनी जगह पर लगा लेना, फिर कुछ देर बाद शुरू करते। आरती जी ने कहा, मम्मी जी अभी मेरा मतलब है कल सुबह से करते, वो अभी रात का खाना भी तो बनाना है। तनु झिझकते हुए बोली, बस यही तो दिक्कत है तुम्हें और यही तुम्हारा आलस मुझे ठीक करना है। मुझे तो लगता है तुम्हारी एक बार रीता की बहू से बात करवाई दूँ या फिर शिल्पा से, वही तुम्हारी समस्या की ससुराल में कैसे रहते। कहते हुए आरती जी अपने कमरे की तरफ चली गई। सास की ऐसी बातें सुनकर तनु की आंखों में नमी तैर गई थी, जैसे वह सुनैना जी से छुपाने की पूरी कोशिश कर रही थी। सुनैना जी ने मन ही मन कुछ सोचा और आरती जी के पास चली गई। आ जाओ जीजी। उन्हें देख आरती जी बोली, आरती तुम्हें याद है जब तुम भी ब्याह आई थी तो हमारी दादी भी जिंदा थी। हाँ जी जी आज भी याद है, अम्मा तो बहुत सख्त मिजाज औरत थी। हाँ तो तुम्हें यह भी याद होगा कि अम्मा कैसे माँ के सामने बुआ की तारीफें करती थी और साथ ही अपने जेठ की बहुओं की। याद है तब मम्मी जी गुस्सा हो जाती थी कि सारी जिंदगी बीत गई पर अभी भी इन्हें अपनी बेटी और दूसरों की बहू ही अच्छी लगती है। आरती पुराना समय याद करके बोली, हाँ हाँ और मम्मी उन्होंने भी तो यही दोहराया होगा, मेरा मतलब है कभी मेरी तारीफ की होगी तुमने सामने। हाँ वो अब बता भी दो मम्मी जी अक्सर कहती थी कि सुनैना ने अमेरिका में सब कुछ कैसे संभाल रखा है, नौकरी भी करती है और घर भी संभालती है, वह कौन सा काम वाली भाई होती है, सब कुछ खुद ही करना पता है तुम्हें यहाँ काम ही कितना है, मेरी बेटी से ही कुछ सीख लो। तो तुम्हें बुरा तो लगता होगा जब मम्मी मेरी तारीफ करती थी। सच कहूँ जीजी बुरा तो लगता था। आरती ने झिझकते हुए कहा, फिर तुम भी तो वही सब कर रही हो, वही बातें, वही कटाक्ष, वही ताने। क्या मतलब जीजी? वही जो तुम थोड़ी देर पहले तनु के साथ कर रही थी, वही तुम्हारी दादी सास ने तुम्हारी सास के साथ किया और तुम्हारी सास ने भी वही कुछ दोहराया। देखो आरती, अपनी बेटी और दूसरों की बहू तो सबको अच्छी लगती है, पर क्या तुम्हें नहीं लगता कि अब हमें एक नया आगाज करना चाहिए? क्यों ना हम अपनी बहुओं की तुलना किसी से ना करूँ, उन्हें वैसी अपनाएं जैसी वे। कुछ हम उन्हें समझने की कोशिश करें और उन्हें भी समझने के लिए थोड़ा वक्त दें। क्या इसमें रिश्तों की मजबूरी बढ़ेगी नहीं? और क्या तुम्हें नहीं लगता इस तरह तुम अपने बहू से दूर होती जाओगी और कहीं ना कहीं अपने बेटे से भी। आरती आज की बिटिया लगे तो हमें भी एक अलग सोच रखनी चाहिए। हाँ जी जी आप बिल्कुल ठीक कर रही हो, जाने अनजाने में भी वही गलती दोबारा कर रही थी। आरती ने कुछ सोचते हुए कहा। अगले दिन सुनैना जी ने देखा आरती बड़े प्यार से तनु के साथ काम में पूरी मदद करवा रही थी और दोपहर होने तक उसे आराम करने को भी भेज दिया। रात को खाने की मेज पर सब खिलखिला रहे थे। सास का प्यार और साथ पाकर तनु का मुरझाया चेहरा भी खिल गया था। दिवाली पर सब इकट्ठे हुए तो सबने तनु की बहुत तारीफ की। मेरी तनु ने बताया सब कुछ बहुत अच्छी है मेरी बेटी। आरती के इतना कहती तनु आगे बढ़कर सास के गले लग गई और खुशी के आंसुओं से झिलमिलाती उसकी आंखें सुनैना जी को धन्यवाद कर।